Good morning everyone, myself Sunil Sir. Open your text book now. आज हम स्टैंडर्ड 8 संस्कृत लेसन 6 उसका Part-2 देखेंगे, रमणीया नगरी। एतत् अक्षरधाम नामकं विशालं मंदिरमस्ति। मंदिरे प्रदर्शन विभागः अतीव मनोहरः अस्ति। This Akshardham is a huge and beautiful temple. The exhibition section of this temple is very beautiful. एतत्, यहाँ एतत् का मीनिंग है दिस. अक्षरधाम नाम का ये विशाल मंदिर है, आपको यहाँ दिख रहा है। और यहाँ जो प्रदर्शन विभाग लगा हुआ है वो बहुत अच्छा है, बढ़िया है। अस्ति, अस्ति यहाँ संस्कृत में सिंगुलर है इसलिए अस्ति आया हुआ है। यदि प्लूरल होता तो यहाँ संति का यूज होता है। एतत् अक्षरधाम नामकम विशालम मंदिरमस्ति। मंदिरे प्रदर्शन विभागः अतीव मनोहरः अस्ति। फिर से हम दोबारा उसका ट्रांसलेशन करते हैं। This Akshardham is a huge and beautiful temple. The exhibition section of this temple is very beautiful. मनोहर यानी ब्यूटीफुल या सुंदर। प्रदर्शन विभागे जनाः एकम चलचित्रम अपि पश्यन्ति। प्रदर्शन विभाग है यानी एग्जीबिशन सेक्शन। जनाः, जनाः यानी पीपल। पश्यन्ति, पश्यन्ति यानी देखना। पश्य यानी टू सी। अपि, अपि का मीनिंग क्या है यहाँ? Also. A movie is also shown in the exhibition section. लोग यहाँ मूवी देख रहे हैं, चलचित्रम यानी मूवी देख रहे हैं। अध्यात्म विज्ञानयोः संगम अत्र दृश्यते। यहाँ अध्यात्म का जो संगम है वो भी यहाँ दिख रहा है। A confluence of religion and science is seen here. तो विज्ञान और धर्म, अध्यात्म का जो संयोग है, संगम, संगम यानी संयोग, वो यहाँ दिख रहा है। अत्र, अत्र यानी हियर, दृश्यते यानी सीन, दृश्यते का मीनिंग है सीन। अत्र चित्ताकर्षकम विशालम उद्यानम अपि अस्ति। विशालम यानी ह्यूज, उद्यानम, उद्यानम यानी garden. There is also a huge garden that attract, attracts the mind. यहाँ मन को आकर्षित करे, चित्त को आकर्षित करे, ऐसा ये विशाल बगीचा भी इधर है। अपि अस्ति ऑल्सो। प्रतिदिनम, प्रतिदिनम का मीनिंग है एवरीडे।
प्रतिदिनं बहवः यात्रिकाः एतस्य मन्दिरस्य दर्शनार्थम् आगच्छन्ति। प्रतिदिनं मैंने बोल बताया आपको, every day many tourist come to see the temple every day. यात्रिकाः बहवः यानी मैनी, यात्रिकाः यानी tourist, many tourist come to see the temple every day. हर रोज बहुत सारे जो मुसाफिर है, टूरिस्ट है, वो यहाँ मंदिर के दर्शन के लिए आते हैं। ये बहुत बड़ा विशाल ये अक्षरधाम मंदिर है, तो मन और चित्त को आकर्षित करे ऐसा बगीचा, गार्डन भी यहाँ पे है। अभी आप यहाँ देख रहे हो, यहाँ इंद्रोड़ा पक्षी उद्यानम यहाँ बताया है। गांधीनगरस्य समीपे एव विशालम इंद्रोड़ा पक्षी उद्यानमस्ति। Near Gandhinagar is the Indora Indroda bird sanctuary. विशालम, विशालम यानी ह्यूज, बड़ा इंद्रोड़ा पक्षी उद्यानम है, बर्ड सेंचुरी। उसमें एतस्मिन् स्थाने खगाः प्राणिनः च निज पर्यावरणे एव निवसन्ति। इसमें जो बर्ड्स है, एनिमल्स है, वो अपने जो पर्यावरण है, अपना जो वातावरण है, उसमें रहते हैं। खगाः, खगा यानी बर्ड्स, प्राणिनः एनिमल्स, वो सब यहाँ रहते हैं अपने वातावरण में। Birds and animals live in their own environment at this place. अपने निज पर्यावरण यानी उनको जैसे, अ, अनुकूल हो वैसा वहाँ पर्यावरण होता है। ये उद्यान जो है उनके लिए खास, उनके लिए बनाया जाता है, उनके निवास के लिए होता है। निवसंती यानी रहते हैं, यहाँ टू लिव, यहाँ निवसंती है वो वस धातु है, परस्मै पद है, वर्तमान काल, अन्य पुरुष, बहुवचन है। यहाँ पे जो हम धातु रूप की पहचान करते हैं तो उसमें ये बहुवचन है। डायनासोर नाम्नः प्राचीन महाकाय प्राणिनः विशेष विभागः अत्र अस्ति। डायनासोर नाम का जो विशाल महाकाय जो प्राणी है उसके लिए भी यहाँ एक अलग प्रकार से एक सेक्शन यहाँ रखा गया है, डायनासोर जो है उसके लिए। There is a special section of dinosaur, the ancient huge bodied animals, यानी वो भी विशालकाय प्राणी है, इसके लिए अलग सेक्शन है। अस्ति, अत्र, अत्र यानी हियर, अस्ति यानी इज. मैंने आपको बताया अस्ति का जो बहुवचन है प्लूरल वो संति होता है। एष विभागः बालानां कृते अतीव आकर्षकः मनोरंजकः च अस्ति। ये जो सेक्शन है, विभाग है प्राणियों का, पक्षियों का उद्यान, वो बच्चों के लिए, बच्चों को आकर्षित करता है, उनके लिए मनोरंजन का यहाँ वो साधन बना हुआ है, बच्चों को मनोरंजन मिलता है। अच्छा, this section is very attractive and entertaining for children. अत्र एकम सर्पगृहम अपि अस्ति। यहाँ एक स्नेक हाउस भी बनाया गया है। सर्पगृहम यानी स्नेक हाउस। अत्र here there is a snake house also, snake house भी है। विविध कुलानां सर्पान् अत्र द्रष्टुं शक्नुमः। डिफरेंट टाइप्स यानी वेरियस फैमिलीज जो स्नेक्स हैं वो यहाँ देखने को मिलते हैं। We can see snakes of various families here. यहाँ अलग अलग कुल के जो सर्प है, स्नेक है, वो हम यहाँ देख, देख सकते हैं और बड़ा मजा आता है। आगे हम देख रहे हैं यहाँ एक बिल्डिंग आपको विद्या भवन दिखाई दे रहा है, वो भी गांधीनगर में आया हुआ है। गांधी मंदिरतः न अति दूरे एव विद्या भवनम नाम विशालम भवनम अस्ति। गांधी नगर के नजदीक ही विद्या भवन नाम का एक विशाल भवन है। There is a huge building name Vidya Bhavan not very far away from Gandhi temple. यहाँ जो महात्मा गांधी का जो टेम्पल है इसके नजदीक में ही विद्या भवन आया हुआ है। तो ये विद्या भवन की क्या विशेषता है, स्पेशलिटी है, वो हम देखते हैं। तत एव, यहाँ बताया है, तत एव भवन जीसीईआरटी रूपेण ख्यातम अस्ति। ख्यातम यानी फेमस। जीसीईआरटी, यहाँ जो हमारी एक संस्था है गुजरात की, उसका नेम है जीसीईआरटी। तो वो भवन है। यहाँ जो बिल्डिंग है, there is a huge building name Vidya Bhavan not very far away from Gandhi temple. This same building is also famous as GCERT. तो ये जीसीईआरटी के नाम से यहाँ जानी गई है। तो परिषद कार्यालय यानी ऑफिस ऑफ द कमिटी परिषद कार्यालय है। और ये गांधीनगर गांधीनगर के पास है Vidya Bhavan. In an education building है ये विद्या भवन है, वो एजुकेशन बिल्डिंग है और उसका नाम जीसीईआरटी नाम परिषद उसका कार्यालय है, गांधीनगर के पास ही है। जीसीईआरटी नाम से वो जाना जाता है। This same building is also famous as GCERT. The office of the GCERT committee is in Vidya Bhavan. Vidya भवने जीसीईआरटी नाम नाम परिषद कार्यालय अस्ति। कार्यालय यानी ऑफिस। इयं परिषद अस्माकं प्राथमिक शिक्षण क्षेत्रे परिवर्तनार्थं सततं प्रवृत्ता अस्ति। ये जो परिषद है जीसीईआरटी, वो प्राथमिक शिक्षा के लिए उसमें परिवर्तन, उसमें कैसे चेंज लाने चाहिए, बच्चों को कैसा यानी नॉलेज देना है, कैसा ज्ञान देना है, तो उसके लिए उसके परिवर्तन के अलग-अलग उसमें प्रयोग होते हैं और शिक्षण क्षेत्र परिवर्तन के लिए यहाँ प्रवृत्ति हमेशा होती है। तो यहाँ इस परिषद ये काम करती है GCERT. This committee is continuously working for change in our primary education. Primary education के चेंज के लिए वो प्रवृत्त है। गांधीनगरे विशालाः स्वच्छ मार्गाः च वर्तन्ते। तो ये गांधीनगर एक ऐसी सिटी है जो यहाँ स्वच्छ है और स्वच्छता यहाँ सब जो रास्ते हैं वो भी हमें क्लीन देखते हैं। There are huge and clean roads in Gandhinagar. बड़े विशाल रोड है, स्वच्छता है यहाँ पे। वर्तन्ते, वर्तन्ते यहाँ आत्मनेपद है, वर्तमान काल है, अन्य पद अन्य पुरुष बहुवचन है। एतस्मिन् नगरे बहूनि रमणीयानि उद्यानानि सन्ति। इस नगर में बहुत रमणीय सुंदर बगीचे भी है। There are many beautiful gardens in this city. उद्यानानि सन्ति, देखो यहाँ बहुत सारे बगीचे हैं, इसलिए यहाँ संति का यूज हुआ है, आप देख सकते हो प्लूरल का यूज हुआ है। नगरे बहवः पादपाः सन्ति। पादपः, पादप यानी ट्रीज, पादप यानी ट्री और पादपाः यानी ट्रीज। संति, यहाँ बहुत सारे, there are many trees in the city, in the city, in the Gandhinagar. तेन कारणेन, कारणेन इदं नगरं विश्वस्य हरित नगर रूपेण अपि प्रसिद्धम। इसलिए इसको हरित नगर यानी ग्रीन सिटी के नाम से जाना गया है, फेमस है।
Because of this the city is also famous as the world's green greenest city. तो इसके लिए यहाँ बहुत सारे पेड़ हैं, पेड़ पौधे, हरियाली है, पूरा जो सिटी है वो हरियाला है, तो इसलिए उसको ग्रीन सिटी के नाम से ये फेमस हुआ है। आपको एक लेसन की ग्रोसरी, ट्रांसलेशन और एक्सरसाइज अच्छे से करनी है और अपना होमवर्क जो बाकी है वो आपको कंप्लीट करना है। यूनिट टेस्ट में वन टू थ्री चैप्टर यानी आने वाले हैं सेकंड सेम के चैप्टर वन, टू और थ्री, मगर जितने मैंने चैप्टर आपको पढ़ाए हैं सब लेसन की फर्स्ट आपको ग्रोसरी लिखनी है, फिर ट्रांसलेशन लिखना है और अंत में आपको एक्सरसाइज लिखनी है। शुभम भवतु, ऑल the best.